नमस्कार दोस्तों, गुड आफ्टरनून सभी को सभी को एक बार जय हिंद, वंदे मातरम। तो चलिए सभी लोग तैयार हो जाइए और शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज मैं आप सब के सामने एक नया चैप्टर लेकर आया हूं जिसका नाम है सिलोजिज्म न्याय निगमन, जिसको आप लोग बोलते हैं। और आज हम लोग जो है इसी को लेकर आगे बढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों देखिए, सिलॉक्स एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है और आप लोग जिस यूपीपी की तैयारी कर रहे हो तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो यहाँ से क्वेश्चंस आपके पूछने ही पूछने हैं। गारंटी के साथ में यहाँ से दो या तीन क्वेश्चन आपसे पूछेगा, ज़्यादा हो सकते हैं लेकिन कम नहीं होगा। तो दो क्वेश्चन या तीन क्वेश्चन तो यहाँ पर फिक्स है कि आपको देखने को सिलॉक्स के मिलेंगे। और एक एक क्वेश्चन बहुत होता है, अगर हमें पहले से बात पता चल जाए कि इस चैप्टर से क्वेश्चन आना है तो इससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता। और बाकी बहुत से चैप्टर हैं जिससे आपको नहीं पता हो सकता कि आएगा भी कि नहीं आएगा, गारंटी नहीं होती है, लेकिन यहाँ से गारंटी है कि आपके जो है क्वेश्चन आएंगे। इसलिए सिलॉक्स के Concept को बहुत अच्छे से आपको समझना चाहिए। तो देखिए क्या होता है कि एग्जाम में बैठने से पहले आपको जो है एक स्ट्रेटजी के साथ में चलना चाहिए। बस ये नहीं कि पढ़ाई किया और जो है आप सीधे एग्जाम में बैठ गए। और पढ़ने का भी कोई तरीका नहीं कि क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना, कहाँ ज़्यादा क्वेश्चंस बनने हैं, ये भी आपको आइडिया नहीं, बस आप पढ़ाई कर रहे हो तो उसमें फिर प्रॉब्लम आती है। अगर एक सही तरीके से सही गाइडेंस पे काम नहीं हो पाता है तो फिर जो है आपको समस्या उत्पन्न हो जाती है। तो आइए देखिए, आज सिलॉक्स के क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन के साथ साथ में हम लोग जो है Concept को समझते चलेंगे और एक एक करके आगे बढ़ेंगे। और ऐसा नहीं कि इससे पहले मैं सिलॉक्स के Concept नहीं बताया हूँ, कई बार, एक दो बार, तीन तीन बार क्लासेस आपकी प्रोवाइड की जा चुकी हैं और आज फिर से उसी क्लास को लेकर आया हूँ। तो चलिए तैयार हो जाइए सभी लोग और शुरुआत करते हैं आज के सेशन की और देखते हैं कि यहाँ पर किस प्रकार से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आगे चलिए बढ़ते हैं और बढ़ने से पहले तो यहाँ पर आप सब देख सकते हैं कि जो आपको Study91 के द्वारा इंडिविजुअल का जो स्पेशल बैच है, आपको जो है आ, हिंदी का इंडिविजुअल का जो बैच प्रोवाइड किया गया है वो बहुत ही शानदार बैच है। और इसके साथ में आपको जो है कंप्लीट है और एक साल की वैधता आपको प्रोवाइड की जाएगी। मतलब अगर आप कोर्स लोगे तो एक साल तक क्लासेज आपके पास रहेंगी। एक साल में क्या आप चाहोगे तो भैया ये एक महीने में भी आप कंप्लीट कर सकते हो। पढ़ने की ललक होनी चाहिए। तो 130 प्लस घंटे की क्लास यहाँ पर, 130 घंटे की क्लास, ज़्यादा क्लास नहीं है यहाँ पर। तो यहाँ पर अगर देखा जाएगा तो आप अगर तीन घंटे भी चार घंटे रोज़ पढ़ते हो, मान लो डेढ़ दो महीना भी पढ़ लेते हो, तब भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप जाओ और आपको ज़्यादा डिटेल चाहिए तो इन नंबरों पर कॉल करके आप पूरी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो बढ़ते हैं सीधे नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो क्वेश्चन आपके सामने है, यहाँ पर क्वेश्चन को ध्यान से देख लीजिए और बताइए कि यहाँ पर इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। देखिए स्टेटमेंट है आपका, कथन कह रहा है कि कुछ पिक्चर फ्रेम है और कुछ फ्रेम प्रतिमा है, सभी प्रतिमाएं पर्दे हैं, निष्कर्ष है कि कुछ पर्दे पिक्चर हैं। तो इसका मतलब जो स्टेटमेंट होता है, तो आपको देखो एक चीज़ ध्यान देना है कि सिलॉक्स के प्रश्नों को करने से पहले आपको इस बात का याद होना चाहिए कि सिलॉक्स में जो स्टेटमेंट होता है वो हंड्रेड परसेंट आपका जो है कथन सही माना जाता है। ये आपको ध्यान, अगर कथन ने कोई बात बोल दिया तो वही हंड्रेड परसेंट क्या होगी, सत्य होगी।
और इसके बाद निष्कर्ष की बात करें तो निष्कर्ष जो होता है वो, वो जो है क्या होता है कि कथन के अकॉर्डिंग उसको निकाला जाता है। अगर कथन कोई बात बोल देगा उसी के अकॉर्डिंग हम निष्कर्ष को क्या करते हैं, फाइंड आउट करते हैं। ये आपको ध्यान देना है। तो चलिए बढ़ते हैं सीधे क्वेश्चनों की तरफ। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, कह रहा है कि कुछ पिक्चर फ्रेम है, कुछ फ्रेम प्रतिमा है, सभी प्रतिमाएं पर्दे हैं। तो ये आपका जो है स्टेटमेंट है। तो चलो देखते हैं इसने क्या बोला है। कह रहा है कि कुछ प्रश्न क्या बोल रहा है कि कुछ पिक्चर फ्रेम है। तो सम की जब बात करता है तो आपको ध्यान देना है, कुछ ने बोला है कि कुछ पिक्चर फ्रेम है, तो पिक्चर का कुछ पार्ट आपको जो है फ्रेम को देना है। पिक्चर का कुछ पार्ट किसको देना है, फ्रेम को देना है, ये आपको ध्यान देना है। उसने बोला है कि कुछ पिक्चर क्या है, फ्रेम है। फिर कह रहा है कि कुछ फ्रेम प्रतिमा है, तो फ्रेम का कुछ पार्ट हम किसको देंगे, प्रतिमा को देंगे। फ्रेम का कुछ पार्ट हम किसको देंगे, प्रतिमा को देंगे। इसके बाद बोल रहा है कि सभी प्रतिमाएं पर्दे हैं, तो जितनी भी प्रतिमा है, जितनी भी प्रतिमाएं वो सारी की सारी क्या हो जाएंगी, पर्दे का पार्ट हो जाएंगी। सभी प्रतिमाएं क्या हैं, पर्दे हैं। इस प्रकार से यहाँ पर आपका देखने को मिलेगा। अब इसके बाद ये जो डायग्राम हमने बना लिया, तो सम का डायग्राम इस प्रकार से जाता है, सभी का डायग्राम इस प्रकार से जाता है। अब इसके बाद निष्कर्ष की अगर बात करें तो निष्कर्ष क्या बोल रहा है कि कुछ पर्दे पिक्चर हैं। तो यहाँ से देखा जाए तो पर्दे का डायग्राम ये है और पिक्चर का डायग्राम ये है, तो पर्दे का क्या पिक्चर से कोई रिलेशन है, कोई रिलेशन नहीं दिख रहा, तो इसलिए ये वाली बात आपकी क्या है, गलत हो जाएगी। करा कि कुछ पर्दे फ्रेम है, तो पर्दे का कुछ पार्ट किसके साथ है, फ्रेम के साथ है, तो यहाँ पर कुछ पर्दा फ्रेम के साथ जुड़ा हुआ है, तो ये बात आपकी क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। फिर करा कि कुछ प्रतिमाएं फ्रेम हैं, तो दोस्तों यहाँ से देखा जाए तो प्रतिमा का कुछ पार्ट फ्रेम के साथ जाएगा, क्योंकि अगर यहाँ पर देखा जाए तो कुछ फ्रेम अगर प्रतिमा है तो कुछ जो है प्रतिमा भी फ्रेम होगा, तो दोनों बातें सही हो जाएंगी। तो ये आएगा सेकेंड और थर्ड, और अगर आपने सेकेंड और थर्ड को ध्यान से किया है तो निश्चित रूप से प्रश्न आपका क्या करेगा, सही हो जाएगा। तो सेकेंड और थर्ड तो यहाँ पर किसमें दिया हुआ है कि केवल सेकेंड और थर्ड अनुसरण करता है, तो यहाँ पर इसका सेकेंड वाला आंसर सही होगा। और अगर आपने सेकेंड वाला आंसर दिया है दोस्तों तो निश्चित रूप से प्रश्न आपका क्या करेगा, सही हो जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर एक को हमने कंप्लीट कर लिया। इसके बाद बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर एक के बाद क्वेश्चन नंबर दो में। यह आ गया क्वेश्चन नंबर दो। दो को ध्यान से पढ़िए और बताइए क्या बोल रहा है। कथन कह रहा है कि कुछ पहाड़ियाँ नदियाँ हैं, कुछ नदियाँ रेगिस्तान हैं और सभी रेगिस्तान सड़क हैं। अब इसके पास तीन कथन हैं और आपके पास तीन निष्कर्ष हैं, उसी के आधार पर चीज़ों को लेकर आपको बढ़ना है। तो चलिए इसको बनाइए। तो हर क्वेश्चन के लिए आपको समय मिलेगा, एक एक क्वेश्चन आप देखते जाइए और बनाते चलिए बेहतरीन तरीके से, देखते हैं कि आप वहां तक पहुंच पाते हो कि नहीं। तो चलिए कोशिश करो भैया सभी लोग।
चलिए बहुत बढ़िया। तो देखिए यहाँ पर क्या आपको पहले डायग्राम को बनाना है। कह रहा है कि कुछ पहाड़ियां नदियां हैं, तो पहाड़ी का कुछ पार्ट आपको, कुछ पहाड़ी नदी है तो पहाड़ी का कुछ पार्ट आप किसको देंगे, नदी को देंगे। तो कुछ पहाड़ियां नदियां हैं और कुछ नदियां रेगिस्तान हैं, तो नदी का कुछ पार्ट, नदी का कुछ पार्ट हम किसको देंगे, रेगिस्तान को देंगे। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका रेगिस्तान हो जाएगा। फिर कह रहा है कि सभी रेगिस्तान सड़क हैं, तो सेम टू सेम डायग्राम इससे पहले भी बना था। तो जितना भी रेगिस्तान है वो सारा का सारा क्या हो जाएगा, सड़क का पार्ट हो जाएगा। ये आपका डायग्राम बनेगा। अब क्या बोल रहा है कि कुछ सड़क नदियां हैं, तो देखो सड़क का नदी से रिलेशन है, कुछ सड़क नदी है, बिल्कुल ये बात क्या है, सही हो जाएगी। फिर कह रहा है कुछ सड़कें पहाड़ियां हैं, तो सड़क का पहाड़ी से कोई रिलेशन नहीं है, तो ये बात आप गलत करेंगे। फिर कह रहा है कि कुछ रेगिस्तान पहाड़ियां हैं, तो कुछ रेगिस्तान पहाड़ियां हैं, तो रेगिस्तान का पहाड़ी से रिश्ता दूर है, तो ये भी बात क्या हो जाएगी, गलत। तो यहाँ पर सिर्फ एक अनुसरण करेगा। उसने कहा कि कोई अनुसरण नहीं करता, तो ये बात क्या है, गलत है। फिर देखिए यहाँ पर बोल रहा है कि केवल फर्स्ट अनुसरण करता है, तो इसका यह बात जाएगा सेकंड में, तो दूसरे का आंसर अगर केवल फर्स्ट अनुसरण करता है आपने किया है, तो ये प्रश्न आपका निश्चित रूप से क्या करेगा, सही हो जाएगा। ठीक है, तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो के बाद क्वेश्चन नंबर तीन में। ये आ गया क्वेश्चन नंबर तीन, तीन को ध्यान से पढ़ेंगे आप लोग और बताएंगे कि तीन का सही जवाब क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन का बताओ जल्दी से क्या आएगा। कथन बोल रहा है कि कुछ संत गेंद हैं, सभी गेंद चमगादड़ हैं और कुछ शेर गेंद हैं। इस प्रकार से चीजें दी हुई हैं, तो आप इसको ध्यान से पढ़ लीजिए और बताइए कि इसका सही जवाब क्या होगा। कथन बोल रहा है कि कुछ संत गेंद हैं, तो संत का कुछ पार्ट, संत का कुछ पार्ट आपको किसको देना है, गेंद को देना है। तो कुछ संत क्या है, गेंद है, कुछ इस प्रकार से आपका जाएगा। और इसके बाद कह रहा है कि सभी गेंद क्या है, चमगादड़ है, तो जितना भी गेंद है वो सारा का सारा किसका पार्ट हो जाएगा, ये सारा का सारा चमगादड़ का पार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको दोस्तों चमगादड़ लेकर आना है, तो ये चमगादड़ हो जाएगा। और इसके बाद क्या बोल रहा है कि कुछ शेर गेंद हैं, तो अब एक बात ध्यान देना है, तो उसने कहा है कि कुछ शेर गेंद हैं, तो यहाँ पर दो सिचुएशन बनेगी। शेर चाहे तो यहाँ से ऐसे भी हो सकता है, कुछ शेर गेंद हैं तो उसको चमगादड़, या तो शेर चाहे इसके घर में ही घुसकर बैठ सकता है। तो यहाँ पर दो सिचुएशन आपको बनती है और आपको पता होगा। अब निष्कर्ष देखते हैं, कुछ चमगादड़ शेर हैं, तो यहाँ से देखा जाए तो कुछ चमगादड़ शेर हैं अगर, और यहाँ से भी कुछ चमगादड़ शेर हैं, तो ये बात आपकी सही होगी। कुछ संत चमगादड़ हैं, तो कुछ संत चमगादड़ हैं, तो इसका जो है रिलेशन डाउटफुल रहेगा तो नहीं स्वीकार करेंगे। सभी चमगादड़ गेंद हैं, तो ये भी बात क्या है, गलत है, तो इसका भी पहला वाला जाएगा। और पहला वाला कहीं दिया है, सभी चमगादड़ गेंद हैं, तो सभी चमगादड़ के गेंद होने की संभावना कहीं पर भी नहीं बनती है। तो इसमें बोला है कुछ संत चमगादड़ हैं, तो कुछ संत चमगादड़ हैं, तो संत का चमगादड़ से रिलेशन संभावना में रहेगा, तो सिर्फ यहाँ पर पहला वाला जाएगा। तो देखो यहाँ पर केवल सेकंड दिया है, तो केवल सेकंड ना होकर अगर ये केवल फर्स्ट होता यहाँ पर तो बात आपकी सही होती। तो यहाँ पर बना लो इसको इस प्रकार से और सेकंड वाला यहाँ पर फर्स्ट वाला जाएगा, ठीक है। इसको संशोधित कर लेते हैं। देखो यहाँ पर सेकंड दिया है, केवल थर्ड दिया है, अगर केवल फर्स्ट देता तो बात बनती है, ऐसा कोई ऑप्शन यहाँ पर दिया नहीं है, इसलिए एक ऑप्शन हमने अपने आप से जनरेट कर लिया। हमने जो है इसको बना लिया कि केवल फर्स्ट अनुसरण करेगा, ये इसका सही आंसर होगा। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन के बाद क्वेश्चन नंबर चार में और देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर चार हमसे यहाँ पर क्या पूछ रहा है। ये आ गया क्वेश्चन नंबर चार, चार को ध्यान से पढ़ेंगे आप लोग और बताएंगे। कह रहा है कि कोई पेड़ फूल नहीं है और कुछ फूल गुलाब हैं। निष्कर्ष बोल रहा है कि सभी पेड़ गुलाब हैं और कुछ पेड़ गुलाब नहीं हैं। तो बताएंगे कि इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। कोशिश करें आप लोग, देखें क्या आएगा इसका सही आंसर। <clears throat> पहले तो आपका काम होगा डायग्राम को बनाना, तो सभी लोग पेन और कॉपी लेकर बैठिएगा। वास्तविक रूप में अगर सीखना चाहते हैं, जब तक डायग्राम नहीं ड्रा करोगे तब तक आप प्रश्न को सॉल्व नहीं कर पाओगे, ये आपको ध्यान देना है। कह रहा है कि कोई पेड़ फूल नहीं है, तो पेड़ को फूल से आप दूर रखेंगे, मतलब पेड़ का और फूल का आपस में कोई रिलेशन नहीं बनेगा। उसने कहा है कि कोई पेड़ फूल नहीं है, तो कोई पेड़ फूल नहीं है, पेड़ का फूल का कोई रिश्ता नहीं है। कुछ फूल गुलाब हैं, तो फूल का कुछ पार्ट आपको जो है गुलाब के साथ जाएगा, फूल का कुछ पार्ट आपका गुलाब के साथ जाएगा, ये आपको ध्यान देना, ये सिचुएशन बनेगी। तो दोस्तों देखो, पेड़ का और फूल का झगड़ा है, लेकिन पेड़ का गुलाब का कोई झगड़ा नहीं है। पेड़ चाहे तो पेड़ चाहे तो उठकर गुलाब के पास जा सकता है, लेकिन हाँ वहाँ तक नहीं जाएगा जहाँ तक गुलाब का एरिया फूल के साथ लगा हुआ है। निष्कर्ष क्या बोल रहा है कि सभी पेड़ गुलाब हैं, तो सभी पेड़ गुलाब हैं, ये बात क्या संभावना जरूर बन सकती है, कुछ पेड़ गुलाब नहीं है। फिर कह रहा कि कुछ पेड़ गुलाब नहीं है, तो ये कुछ पेड़ गुलाब नहीं है, ये भी बात क्या है, गलत है। देखो एक बात आपको ध्यान देना है, पेड़ और गुलाब, पेड़ और गुलाब, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर सभी के साथ एक बार अगर सभी के साथ कुछ नहीं आता है और दोनों के एलिमेंट समान रहते हैं, पेड़ गुलाब और पेड़ गुलाब, तो वहाँ आइदर are की कंडीशन लगती है। तो यहाँ पर जाएगा तीसरा वाला, यदि या तो फर्स्ट या सेकंड कोई एक अनुसरण करेगा। एक बार कह रहा है कि पेड़ गुलाब है और एक बार कह रहा है पेड़ गुलाब नहीं है, तो दो में से कोई एक बात यहाँ पर मानी जाएगी। तो क्वेश्चन नंबर चार का जो आंसर होगा तीसरे में जाएगा, आइदर और का केस लग जाएगा, लग जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो चार का जो आंसर होगा दोस्तों वो तीसरे में जाएगा, यहाँ पर आइदर और का केस लगेगा, और अगर आपने आइदर और का केस लिया है तो निश्चित रूप से प्रश्न आपका क्या करेगा, सही हो जाएगा। चार का जाएगा दोस्तों तीसरे में।
आइए चार के बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर पांच में। ये आ गया क्वेश्चन नंबर पांच, पांच को ध्यान से पढ़िएगा। करा कि सभी हीरे ग्रेफाइट हैं और सभी ग्रेफाइट कार्बन हैं। इस प्रकार से निष्कर्ष में चले जाइए और देखिए कि यहाँ पर इसका सही जवाब क्या होने वाला है। कथन बोल रहा है कि सभी हीरे ग्रेफाइट हैं, तो जितना भी हीरा है सभी हीरे क्या हैं, ग्रेफाइट हैं, ये हो जाएगा। सभी हीरे ग्रेफाइट हैं और सभी ग्रेफाइट क्या हैं, कार्बन है। तो जितना भी ग्रेफाइट है वो सारा का सारा किस में जाएगा, कार्बन में जाएगा। वो सारा का सारा किस में जाएगा, कार्बन में जाएगा। अब इसके बाद निष्कर्ष देख लीजिए, इसमें से कौन सी बात सत्य होगी। करा कि सभी कार्बन ग्रेफाइट हैं, तो क्या पूरा इतना बड़ा एरिया इतने बड़े एरिया में समाहित हो पाएगा, नहीं हो पाएगा। तो सभी कार्बन ग्रेफाइट नहीं है। अगर ये कहता कि कुछ कार्बन ग्रेफाइट है तो बात सही हो जाती। फिर कह रहा कि सभी कार्बन हीरे हैं, तो सभी कार्बन हीरे हैं, अगर कुछ कार्बन हीरे कहता तो बात सही हो जाती, सारा का सारा कार्बन हीरे के अंतर्गत नहीं आ सकता। तो यहाँ पर दोनों बातें आपकी असत्य हो जाएंगी। तो यहाँ पर यदि ना तो फर्स्ट और ना सेकंड अनुसरण करता है तो ये जाएगा ऑप्शन नंबर फोर में। तो पांचवें का अगर आपने चौथा वाला किया है तो प्रश्न आपका सही हो जाएगा। ठीक है, पांचवें का दोस्तों किस में जाएगा, चौथे वाले में जाएगा। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पांच के बाद चलेंगे, क्वेश्चन नंबर पांच के बाद चलेंगे क्वेश्चन नंबर छः में। ये आ गया क्वेश्चन नंबर छः, छः को ध्यान से पढ़ लीजिए आप लोग और बताइए कि छः का सही जवाब क्या हो जाएगा। कह रहा कि कुछ सॉलिड पदार्थ हैं और कोई पदार्थ गैस है, तो मतलब कोई पदार्थ गैस है, तो बताइएगा कि इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। कह रहा कि कुछ सॉलिड पदार्थ हैं और कोई मतलब कुछ ना, कोई या कुछ, कुछ आप इसको लेकर चलेंगे तो आपको आंसर मिलेगा। छः का आंसर बताओ भाई, कोई से कंफ्यूज नहीं होगा। कोई पदार्थ गैस है मतलब कुछ पदार्थ गैस है, तो इसका इस प्रकार से डायग्राम बनाएंगे तो आपको मिल जाएगा। आइए देखते हैं। कह रहा है कि कुछ सॉलिड पदार्थ हैं, तो सॉलिड का कुछ पार्ट पदार्थ है, तो यहां पर सॉलिड लेकर आएंगे। कुछ सॉलिड क्या है, पदार्थ हैं, तो यहां पर आपका जो है पदार्थ आएगा। और इसके बाद कोई पदार्थ गैस है, मतलब कोई पदार्थ गैस है, तो कुछ पदार्थ हम कह सकते हैं कि गैस है, इस प्रकार से यहां पर जाएगा। ये आपका डायग्राम कुछ इस प्रकार से दिखेगा। करा कि कुछ पदार्थ सॉलिड है, तो अगर कुछ पदार्थ सॉलिड है तो बात सही है, क्योंकि अगर कुछ सॉलिड पदार्थ हैं तो कुछ पदार्थ भी सॉलिड होगा। कुछ सॉलिड गैस नहीं है तो ये निगेटिविटी गलत हो जाएगी, तो ये आपको ध्यान देना है। तो यहाँ पर सिर्फ पहला वाला अनुसरण करेगा, और अगर आपने छठवें का पहला वाला बताया है तो ये निश्चित रूप से आपका प्रश्न क्या करेगा, सही होगा। छः का जाएगा फर्स्ट वाले में दोस्तों।
छः का फर्स्ट वाले में जाएगा और अगर आपने छः का फर्स्ट वाला किया है तो प्रश्न आपका सही होगा। छः के बाद चलेंगे क्वेश्चन नंबर सात में। ये आ गया क्वेश्चन नंबर सात। सात को ध्यान से पढ़िएगा और बताइएगा कि सात का सही आंसर क्या होगा। कह रहा कि सभी बोतल हरी हैं और सभी दरवाजे हरे हैं। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सात को बनाने का प्रयास करें आप लोग। इसका सही जवाब क्या होगा क्वेश्चन नंबर सात का? कह रहा कि सभी बोतल हरे हैं, तो जितने भी बोतल हैं वो सारे के सारे क्या हैं, सभी बोतल हरे हैं और सभी दरवाजे भी हरे हैं। तो आपको ये ध्यान देना है, ये बोतल का डायग्राम है और ये दरवाजे का डायग्राम है, ठीक है। अब इसके बाद सभी बोतल भी हरे हैं और सभी दरवाजे भी हरे हैं, तो कुछ इस प्रकार से आपका डायग्राम बनेगा, ठीक है। डायग्राम आपका कुछ इस प्रकार से यहाँ पर बनेगा। अब निष्कर्ष कह रहा है कि कुछ बोतल दरवाजे हैं, तो बोतल दरवाजा कुछ हो भी सकता है और नहीं भी, गारंटी नहीं है। और अगर कोई निष्कर्ष को सही होने के लिए हंड्रेड परसेंट गारंटेड होना बहुत जरूरी होता है। कह रहा कि कुछ हरे दरवाजे हैं, तो कुछ हरे दरवाजे हैं, ये बात बिल्कुल सही है, तो सेकेंड वाला आपका सही हो जाएगा। तो कहाँ जाएगा क्वेश्चन नंबर सातवें का सेकेंड। यदि केवल निष्कर्ष सेकेंड अनुसरण करता है और अगर आपने केवल निष्कर्ष सेकेंड को लिया है तो निश्चित रूप से प्रश्न आपका क्या करेगा, सही हो जाएगा। तो सातवें का जो आंसर जाएगा दोस्तों वो सेकंड में जाएगा, और अगर आपने सातवें का सेकंड वाला लिया है तो निश्चित रूप से बात आपकी सही होगी। सात के बाद चलेंगे क्वेश्चन नंबर आठ में। ये आ गया क्वेश्चन नंबर आठ। आठ को ध्यान से पढ़िए और बताइए कि आठ का सही आंसर क्या हो जाएगा। आठ का आंसर बताओ भाई। कथन कह रहा है कि सभी बैंक नदी हैं और सभी पहाड़ी नदी है, कुछ नदी पहाड़ी है, कुछ नदी बैंक है। क्वेश्चन नंबर आठ को ध्यान से देख लीजिए और बताइए कि आठ का सही आंसर क्या आएगा। बताओ भाई क्या आएगा इसका सही जवाब। देखो उसने क्या बोला है कि सभी बैंक नदी हैं, तो जितना भी बैंक है यहाँ पर, जितना भी बैंक है वो सारी की सारी किसका पार्ट है, वो सारी की सारी नदी का पार्ट है। सभी बैंक नदी हैं और फिर कह रहा है कि सभी पहाड़ी भी नदी हैं, तो आपको ये ध्यान देना है कि सभी पहाड़ी भी नदी हैं। तो जो इससे पहले वाला क्वेश्चन हम लोगों ने बनाया था बिल्कुल हूबहू वही डायग्राम बनेगा। तो सभी बैंक नदी हैं, तो यहाँ पर बैंक को ले लो तो बैंक और यहाँ पर बोल रहा है कि सभी पहाड़ी भी नदी है, तो ये आपका पहाड़ी आ जाएगा, सभी पहाड़ी भी क्या है, नदी है, तो इस प्रकार से यहाँ पर आएगा, ये आपका हो गया। तो सारा का सारा बैंक भी नदी होगा और सारी की सारी क्या होगी, पहाड़ी भी नदी होगी। अब इसके बाद आपको ध्यान से देखना है, निष्कर्ष की बात करें तो कह रहा है कि कुछ नदी पहाड़ी है, तो कुछ नदी पहाड़ी है, ये बात क्या है, सही है। फिर कह रहा है सेकंड में कुछ नदी बैंक है, तो कुछ नदी बैंक है, ये भी बात क्या है, सही है। तो यहाँ पर दोनों बातें सही होगी। और अगर आठवें का पहला और दूसरा आपने दोनों दिया होगा तो निश्चित रूप से बात क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। ये आपको ध्यान देना है। तो इसमें कहा जाएगा यदि फर्स्ट और सेकंड दोनों अनुसरण करता है, ये कहा जाएगा ऑप्शन नंबर चार में। और अगर आपने आठवें का चौथा वाला किया है तो निश्चित रूप से प्रश्न आपका सही हो जाएगा। आठवें का चौथा वाला यदि फर्स्ट और सेकंड दोनों अनुसरण करता है, ठीक है, यदि आपने फर्स्ट और सेकंड दोनों को लिया है। तो देखो मेन चीज होता है सिलॉक्स में डायग्राम को बनाना। अगर डायग्राम बनाना आपको अच्छे से आता है, बेसिक कंसेप्ट अगर आपको अच्छे से पता है, तो निश्चित रूप से आप प्रश्नों को कर पाओगे। और देखो मैं आपको फिर से एक बार बता दूं कि आपको यूपीपी के एग्जाम में बैठना है, बहुत ज़्यादा हार्ड लेवल में आपको तैयारी करने की आवश्यकता नहीं। आप मीडियम लेवल तक की चीज़ों को कवर अप कर लीजिए, उतने से आपका काम हो जाएगा। क्योंकि क्या होता है कि अगर बहुत ज़्यादा हार्ड लेवल में तैयारी करोगे और जनरल चीज़ें आप नहीं पढ़ोगे तब भी आपको प्रॉब्लम होगी, क्योंकि क्वेश्चन आपके वहीं से बनने, वहीं आप कन्फ्यूजन में क्वेश्चन को गलत करके आ जाते हो। तो आठवें का आंसर फोर्थ वाला हो गया। आठ के बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ में। नौ को ध्यान से पढ़ लें आप लोग और बताएं कि नौ का सही आंसर क्या होगा। नौ का आंसर बताओ भाई क्या होगा जल्दी से सभी लोग। कह रहा है कि सभी जहाज रेखा हैं और कुछ जहाज बिंदु हैं। आपके दो स्टेटमेंट हैं और दो निष्कर्ष हैं। फिर कह रहा है कि कुछ रेखा बिंदु हैं और सभी बिंदु रेखा हैं। तो आप इसका डायग्राम बनाइए और बताइए कि इसमें से एक, दो, तीन, चार में से कौन सा अनुसरण करेगा। कोशिश करिए सभी लोग और बताइए कि क्वेश्चन नंबर नौ का सही जवाब क्या होगा। क्वेश्चन नंबर नौ का, तो क्वेश्चन नंबर नौ बोल रहा है कि सभी जहाज क्या है, रेखा है। तो जितना भी जहाज होगा, जितना भी जहाज होगा वो सारा का सारा किसके अंतर्गत आएगा, रेखा के अंतर्गत आएगा। ठीक है, तो सभी जहाज रेखा है, ये आपका हो गया। और फिर बोल रहा है कि कुछ जहाज बिंदु है, तो जहाज का कुछ पार्ट आपको बिंदु को देना पड़ेगा। देखो बिंदु चाहेगा, अब एक बात तो कंफर्म है, अगर बिंदु को जहाज के पास जाना है तो उसको रेखा के घर में घुसना ही पड़ेगा और कोई रास्ता उसके पास नहीं है, ये आपको ध्यान देना है। तो अब, अब बिंदु के पास कुछ ऑप्शन होते हैं, ऑप्शन ये होते हैं, बिंदु चाहे तो बाहर निकलकर खुद का अपना अलग का अस्तित्व बना सकता है, तब भी कुछ जहाज बिंदु होगा।
और बिंदु चाहे तो बिन बुलाए मेहमान की तरीके रेखा के घर में घुस के बैठ सकता है, तो तब भी कुछ जहाज बिंदु होगा। ये दोनों डायग्राम पॉसिबल हैं, ये बिंदु यहाँ भी आ सकता है और यहाँ भी आ सकता है, लेकिन दोनों में से कौन सी बात सत्य होगी कि नहीं पता कि बिंदु अपना जो है खुद का अस्तित्व बनाएगा या पूरा उसी घर में घुसकर बैठ जाएगा, इसके बारे में गारंटी के साथ हम आप कुछ नहीं कह सकते, ये आपको ध्यान देना है। अब देखते हैं किसमें से कह रहा है कि कुछ रेखा बिंदु है, तो यहां से देखा जाए तो यहां से कुछ रेखा बिंदु होगा और यहाँ इस वाले डायग्राम से भी कुछ रेखा बिंदु है, तो यहाँ पे जो दोनों बातें क्या होंगी सही है, तो ये बातें दोनों डायग्राम से सही होंगी तभी आप इसको सत्य मानोगे। फिर कह रहा है कि सभी बिंदु रेखा है, तो यहाँ से सभी बिंदु रेखा है लेकिन यहाँ से बिंदु पूरा रेखा नहीं है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये बात क्या हो जाएगी गलत, क्योंकि हमें कंफर्म नहीं है कि बिंदु का डायग्राम ये वाला पॉसिबल सही है, दोनों डायग्राम पॉसिबल है, इसलिए तो सभी बिंदु रेखा इससे तो पॉसिबल है लेकिन इस वाले डायग्राम से पॉसिबल नहीं है, और कुछ रेखा बिंदु है दोनों डायग्राम से पॉसिबल था, इसलिए इस बात को हमने यहाँ पर क्या किया था, सत्य माना था, ये आपको ध्यान देना है। तो इसका Concept होता है, ठीक है, ये इसका क्या होता है, Concept होता है। तो इसमें से केवल निष्कर्ष फर्स्ट जाएगा, तो नौ का जो आंसर होगा पहले में, यदि केवल निष्कर्ष फर्स्ट अनुसरण करता है, और अगर आपने नौ का पहला वाला आंसर लिया होगा तो आपका प्रश्न निश्चित रूप से सही हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस में। क्वेश्चन नंबर दस का आंसर आप लोग बताएंगे कि क्या होगा। क्वेश्चन नंबर दस का आंसर सभी लोग कोशिश करिए और बताइए कि इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। कथन बोल रहा है कि कुछ दरवाजे खिड़कियां हैं और कुछ खिड़कियां घर हैं, तो यहां पर आपका समसम करलेशन बनेगा, तो सम कब सब करलेशन बनेगा और आपके पास दो स्टेटमेंट हैं और दो आपके पास निष्कर्ष हैं, और उसमें से आप देखिए कि कौन सी बात सत्य होगी और कौन सी बात असत्य होगी। चलिए भैया बताइए इसका सही जवाब क्या आएगा। उसने बोला है कि कुछ दरवाजे खिड़कियां हैं, तो आपको ध्यान देना है कि दरवाजे का कुछ पार्ट, दरवाजे का कुछ पार्ट आप किसको दोगे दोस्तों, खिड़की को दोगे। तो दरवाजे का कुछ पार्ट हम खिड़की को, खिड़की को देंगे, ये आपको ध्यान देना है। तो यहां पर दोस्तों आएगा खिड़की, और इसके बाद उसने बोला है कि कुछ खिड़कियां क्या हैं, घर हैं, तो खिड़की का कुछ पार्ट, खिड़की का कुछ पार्ट हम किसको देने वाले हैं, हम घर को देने वाले हैं। कुछ इस प्रकार से चीजें यहां पर देखने को आपको मिलेंगी। अब इसके बाद निष्कर्ष की बात करें, कुछ घर दरवाजे नहीं है, तो देखो घर का दरवाजे का, तो यहां पर आपका ये बात हम स्वीकार नहीं कर सकते, सभी घर दरवाजे हैं। तो अगर घर और दरवाजा, तो यहां से देखा जाए कह रहा है कि सभी घर दरवाजे हैं, तो दोस्तों पॉसिबिलिटी तो बनेगी अगर सभी के साथ कुछ नहीं आता है और दोनों के घर दरवाजे घर दरवाजे एलिमेंट सेम रहते हैं, तो वहां पर आइदर आर का केस लगता है। इससे पहले भी अभी एक क्वेश्चन आपका आ चुका है आइदर आर वाला, मैंने बताया था कि आइदर आर कब लगता है। आइदर आर तब लगता है जब सभी के साथ कुछ नहीं आ जाए। क्या आ जाए, सभी के साथ कुछ नहीं आ जाए, एक सिचुएशन ये होती है और एक सिचुएशन ये होती है कि अगर कुछ के साथ कोई नहीं आ जाए, कुछ के साथ कोई नहीं आ जाए, एक सिचुएशन ये होती है। ये दो सिचुएशन आपकी आइदर आर की होती है। तो यहाँ पर सभी के साथ कुछ नहीं आया। और दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि दोनों के एलिमेंट सेम होने चाहिए। एलिमेंट का मतलब है जैसे यहाँ पर घर और दरवाजा, घर और दरवाजा दोनों में आया हुआ है, एलिमेंट भी दोनों के क्या है, सेम है, इसलिए यहाँ पर लगेगा either or case. Element same होना बहुत जरूरी है। तीसरी महत्वपूर्ण बात आपको याद रखनी होती है कि दोनों निष्कर्षों के संबंधों में रिलेशन में संदेह होना चाहिए। संदेह का मतलब ये हुआ कि कुछ घर दरवाजे नहीं हैं, तो मान लो अगर यहाँ पर देखा जाए तो कुछ घर दरवाजे नहीं, फिर कह रहा है कि सभी घर दरवाजे हैं। अगर घर यहाँ पर आकर बैठता है तो सभी घर के दरवाजे होने की संभावना बनती है, तो यहाँ पर पॉसिबिलिटी है और संभावना जब बनती है तब आइदर और केस वहाँ पर आपका लगता है। तो यहाँ पर जाएगा यदि या तो फर्स्ट या सेकंड कोई एक अनुसरण करता है तब अब आपको इनमें दो में से कोई एक बात को एक्सेप्ट करना पड़ेगा, चाहे आप पहला एक्सेप्ट करिए चाहे दूसरा एक्सेप्ट करिए। अगर दोनों साथ में नहीं आते हैं, अलग-अलग आते हैं, तो दोनों बातें वहां पर गलत होगी। जब दोनों साथ में आ जाए, कुछ और कोई नहीं और या सभी कुछ नहीं, तो आइदर आर केस लगेगा। मान लो ये अकेले, ये वाला ना हो सेकेंड वाला, और ये अकेले हो तो गलत है, और फर्स्ट वाला ना हो तो ये अकेले है तो गलत है। ये आपको ध्यान देना है, जब तक दोनों साथ में नहीं आते तब तक आइदर आर नहीं लगता है। तो दसवें का आंसर जो जाएगा वो तीसरे वाले में जाएगा। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि आगे बढ़ने से पहले आपके सामने कुछ इन्फॉर्मेशन है और वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पर अभी तक Study91 के द्वारा जितनी भी बुक्स आप लोगों को प्रोवाइड की गई हैं बहुत ही शानदार किताबें हैं और बहुत वर्क करके एनालिसिस करके सारी की सारी एग्जाम के पैटर्न को देखते हुए सारी बुक्स आप लोगों को अवेलेबल कराई गई हैं। तो यहाँ पर कौन-कौन सी बुक है अभी तक आपको Study91 प्रोवाइड कर चुका है, इसको एक बार आप देख सकते हैं। यहाँ पे हिंदी की जो स्पेशल किताब है ये आपको प्रोवाइड की जा चुकी है। आर ओ ए आर ओ की हिंदी की स्पेशल किताब आप लोगों को प्रोवाइड कर चुका है। आर ओ ए आर ओ का एग्जाम आप लोगों का जो है नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। इसके बाद स्टैटिक जीके की बहुत ही शानदार किताब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद यूपी ट्रिपल एस सी पेट का नोटिफिकेशन आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगा। इसमें संपूर्ण अध्ययन सामग्री मतलब पूरा जितना भी पेट का आपका सिलेबस है पूरा यहाँ पर डिटेल से आपको बताया गया है। इसके बाद यूपी ट्रिपल एस सी पेट का प्रैक्टिस सेट भी आपको बताया गया है। बीडीओ ग्राम विकास अधिकारी, ग्राम पंचायत अधिकारी और समाज कल्याण पर्यवेक्षक जो आपका एग्जाम होता है एक साथ, यहाँ पर आपके तीनों जो है किताबें अवेलेबल हैं। किताब भी है और साथ में फ्री मॉडल टेस्ट पेपर भी आपको प्रोवाइड किया गया है। ये आपका नंबर है, आप इसमें पूरी इन्फॉर्मेशन किसी भी प्रकार की कोई आपको समस्या हो नंबर पर कॉल करके आप ले सकते हैं। और यहाँ पर फास्ट एंड फ्री डिलीवरी के साथ में चीज़ें आपको प्रोवाइड की गई। तो आइए बढ़ते हैं क्वेश्चनों की तरफ। आ गया क्वेश्चन नंबर ग्यारह। ग्यारह को ध्यान से पढ़ें आप लोग और बताएं कि ग्यारह का सही जवाब क्या हो जाएगा।
कह रहा है कि कोई बाइक टायर नहीं है, तो आपको ध्यान देना है कि बाइक का टायर से कोई रिलेशन नहीं बनेगा। पहले आप डायग्राम को बना लो। उसने बोला है कि कोई बाइक टायर नहीं है, तो कोई बाइक टायर नहीं है तो बाइक का और टायर का दूर दूर तक अपना खुद का कोई रिलेशन नहीं बनेगा। इसके बाद प्रश्न बोला कि कुछ टायर कार है, तो टायर का कुछ पार्ट, टायर का कुछ पार्ट हम किसको देने वाले हैं, टायर का कुछ पार्ट हम लोग कार को देने वाले हैं। कुछ इस प्रकार से आपका रिलेशन जाएगा। अब इसके बाद आप ध्यान से देखिए, अब निष्कर्ष क्या बोल रहा है कि कुछ बाइक कार हैं, तो यहाँ से देखा जाए क्या बाइक का टायर का, बाइक तो चाहे पूरा कार बन सकता है, क्योंकि जो, जो रिलेशन खराब है वो बाइक के टायर के खराब है। अगर उसने बोला है कि कोई बाइक टायर नहीं है, अगर दोस्तों बाइक चाहे तो यहाँ पर आके बैठ सकती है, बाइक चाहे तो कार के अंदर में घर, कार, कार के अंदर जाके बैठ सकती है, लेकिन अब बाइक ऐसा करती है कि नहीं करती इस बात की गारंटी नहीं है, ये आपको ध्यान देना है। तो उसने कहा क्या है कि कुछ बाइक टायर है, क्या कुछ बाइक टायर है इस बात की गारंटी नहीं है। सभी बाइक के कार हैं, तो सभी बाइक कार हैं इस बात की भी गारंटी नहीं है, आपको ध्यान देना है। तो बाइक चाहे तो कुछ भी कर सकती है, लेकिन, लेकिन जब तक मैंने कहा था निष्कर्ष वही सही होता है जो हंड्रेड परसेंट गारंटेड होता है, निष्कर्ष आपका वही सत्य माना जाता है जो हंड्रेड परसेंट क्या होता है, गारंटेड होता है। तो यहाँ पर दोनों चीज़ें संदेह में जाएंगी और संदेह में कोई चीज़ हम एक्सेप्ट नहीं करते। तो यहाँ पर हम कहेंगे यदि ना तो निष्कर्ष फर्स्ट ना तो निष्कर्ष सेकंड अनुसरण करता है, तो ग्यारह का जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर फोर में जाएगा। और अगर आपने ग्यारह का ऑप्शन नंबर फोर किया है तो निश्चित रूप से प्रश्न आपका क्या करेगा, सही हो जाएगा। ग्यारह के बाद चलेंगे क्वेश्चन नंबर बारह में। ये आ गया क्वेश्चन नंबर बारह। बारह को ध्यान से पढ़ लीजिए। कह रहा है कि सभी पेंट रंग हैं, सभी स्याही पेंट हैं, कोई रंग रोगन नहीं है। आपके तीन कथन हैं और मात्र दो निष्कर्ष हैं। इसको ध्यान से पढ़िए और बताइए किसका सही जवाब क्या हो जाएगा। कोशिश करो भाई। तो चलिए उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने इसको कर लिया होगा। स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, स्टेटमेंट बोल रहा है कि सभी पेंट रंग हैं, तो जितने भी पेंट हैं, चलो बनाते हैं डायग्राम को। बोल रहा है कि सभी पेंट क्या है, रंग हैं, तो जितने भी पेंट हैं वो सारे के सारे क्या हैं, रंग हैं। फिर बोल रहा है कि सभी स्याही पेंट हैं। अब देखो दोस्तों यहाँ पर सभी स्याही पेंट हैं तो इसको पहले हटा देते हैं, पहले हम स्याही वाले डायग्राम को बनाते हैं, फिर इसके बाद हम लोग आगे चलेंगे।
चलिए थोड़ा सा वॉइस इशू आ रहा होगा क्योंकि कुछ शायद कोई मशीन यहाँ से गुजर रहा है, वही प्रॉब्लम कर रहा है। ठीक है, चलो देख लेते हैं। उसने कहा कि सभी स्याही पेंट हैं, तो जितना भी स्याही है, जितना भी स्याही है वो सारा का सारा क्या है, पेंट हो जाएगा। सभी स्याही क्या है, पेंट है, ये हो गया। और इसके बाद क्या बोल रहा है कि सभी पेंट रंग हैं, तो जितना भी पेंट होगा वो सारा का सारा किसमें जाएगा, रंग में जाएगा। और इसके बाद कोई रंग रोगन नहीं है, तो आपको ये ध्यान देना है कि रंग को रोगन से दूर रखना है, ये जाएगा। अब मेरी बात को ध्यान से समझिएगा। उसने कहा कि कोई रंग रोगन नहीं है, मान लो रंग का और रोगन का झगड़ा हो गया, तो ये क्या जरूरी होता है क्या कि अगर मान लो दो व्यक्ति झगड़ा कर लें तो मतलब रंग ने रोगन से झगड़ा कर लिया तो पेंट और स्याही भी कर लेंगे, तो ये सिचुएशन में जरूरी है। क्यों? अब एक बात बताओ, मान लो ये रंग है, रंग के घर में पेंट और स्याही दोनों रह रहे हैं, रंग के घर में ही पेंट और स्याही दोनों रह रहे हैं, मतलब अगर रोगन इन दोनों से मिलना भी चाहेगा तो क्या रंग इनको अपने घर में घुसने देगा? आप कहोगे बिल्कुल नहीं भैया, बिल्कुल नहीं घुसने देगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई रंग रोगन नहीं है तो पेंट का स्याही से भी आपको पेंट का और स्याही का भी रोगन से कोई रिलेशन नहीं बच बनेगा, नहीं बचेगा, ये आपको ध्यान देना है। तो निष्कर्ष की अगर बात करें तो कह रहा है कि कोई रोगन पेंट नहीं है, तो बिल्कुल बात सही है। मैंने क्या कहा था कि पेंट का और रोगन का अब कोई रिलेशन नहीं बन रहा है। फिर कह रहा है कि सभी स्याही रंग हैं, तो जितना भी स्याही है वो सारा का सारा रंग का पार्ट है, ये भी बात सही है। तो यहाँ पर दोनों बातें आपकी सत्य होगी यदि निष्कर्ष फर्स्ट और सेकंड दोनों अनुसरण करता है तो बारह का जाएगा ऑप्शन नंबर चार में, और जिन बच्चों ने बारह का ऑप्शन नंबर फोर आंसर किया होगा उन सभी बच्चों का प्रश्न क्या करेगा, सही हो जाएगा। बारह के बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह में। ये आ गया क्वेश्चन नंबर तेरह। तेरह को ध्यान से पढ़िए और बताइए कि तेरह का सही जवाब क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह का सही जवाब क्या होगा? कह रहा कि कुछ किट जहाज हैं और सभी जहाज पक्षी हैं और सभी पक्षी रंग हैं। इस प्रकार से आपकी चीजें दी हुई हैं। इसके पहले रिलेशन को आप लोग बना लो, डायग्राम को सभी लोग एक बार अच्छे से बना लो, और जब डायग्राम अच्छे से बन जाएगा तो निश्चित रूप से प्रश्नों को आप लोग कर पाओगे। उसने कहा कि कुछ किट जहाज है, तो किट का कुछ पार्ट, किट का कुछ पार्ट आपको किसको देना है, जहाज को देना है। तो ये हमने बना लिया, कुछ किट जहाज है और सभी जहाज पक्षी है, तो जितना भी जहाज होगा वो सारा का सारा किसका पार्ट बनेगा, वो सारा का सारा पक्षी का पार्ट बनेगा। और फिर बोल रहा है कि सभी पक्षी रंग हैं, तो जितना भी पक्षी होगा वो सारा का सारा किसके अंतर्गत आएगा, रंग के अंतर्गत आएगा। कुछ इस प्रकार का आपको डायग्राम यहाँ पर देखने को मिलेगा, और अगर आपने कुछ ऐसा डायग्राम यहाँ पर बनाया है तो प्रश्न आपका निश्चित रूप से सही हो जाएगा।
अब इसके बाद यहाँ पर ध्यान से देखें तो बोल रहा है निष्कर्ष में कि सभी पक्षी किट हैं, तो जितना भी पक्षी है किट है, तो दोस्तों कुछ पक्षी किट तो है लेकिन सभी पक्षी किट नहीं है, तो ये बात आपकी हो जाएगी गलत। फिर कह रहा है कि सभी जहाज रंग हैं, तो सभी जहाज रंग हैं, निश्चित रूप से ये बात सही है, तो सेकंड वाला आपका यहाँ पर अनुसरण करेगा। और सेकंड कहाँ दिया है, सेकंड में ही दिया कि यदि केवल निष्कर्ष सेकंड अनुसरण करता है, तो तेरह का जो आंसर होगा वो सेकंड वाले में जाएगा। तेरह के बाद चलेंगे क्वेश्चन नंबर चौदह में, यह आ गया क्वेश्चन नंबर चौदह। चौदह का डायग्राम आप लोग बनाएंगे और बताएंगे निश्चित रूप से कि चौदह का सही जवाब क्या होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कह रहा है कि सभी अभिनेता निर्माता हैं, कुछ निर्माता निर्देशक हैं और कुछ गायक निर्माता हैं। आपके यहाँ पर तीन स्टेटमेंट और दो निष्कर्ष दिए हुए हैं, इसको आप लोग ध्यान से पढ़ लीजिए और बताइए कि इसका सही जवाब आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या होगा। पहले डायग्राम को बना लीजिए अच्छे से, और डायग्राम बनाने के बाद दो ही निष्कर्ष है और आसानी से आप लोग इस प्रश्न का जवाब दे सकते हो। कोशिश करो भाई आप लोग। कह रहा कि सभी अभिनेता निर्माता हैं, तो जितने भी अभिनेता हैं, बोल रहा है कि सभी अभिनेता निर्माता हैं और कुछ निर्माता निर्देशक हैं, तो निर्माता का कुछ पार्ट हमको निर्देशक को देना पड़ेगा। अब इसके बाद कह रहा है कि कुछ गायक निर्माता हैं, तो कुछ गायक भी क्या है, निर्माता हैं, तो गायक का कुछ पार्ट निर्माता को दे देंगे, कुछ गायक भी निर्माता। देखो कुछ निर्माता निर्देशक हैं और कुछ गायक क्या हैं, निर्माता हैं, इस प्रकार से डायग्राम जाएगा। करा कि कुछ अभिनेता गायक हैं, तो कुछ अभिनेता गायक हैं, इस बात की संभावना है और संभावना प्रश्न को गलत करती है। कुछ गायक निर्देशक हैं, तो ये भी संभावना है, संभावना प्रश्न को क्या करती है, गलत करती है। तो चौदह का फर्स्ट ना ही फर्स्ट अनुसरण करेगा और ना ही सेकंड अनुसरण करेगा, तो यहां पर जाएगा ऑप्शन नंबर फोर में। यदि ना तो फर्स्ट, यदि ना तो निष्कर्ष फर्स्ट और ना तो निष्कर्ष सेकंड अनुसरण करता है, फोर्टीन का ऑप्शन नंबर फोर में जाएगा। तो चलिए पंद्रह को पढ़ लीजिए और बताइए कि पंद्रह का सही आंसर क्या होगा। स्टेटमेंट पढ़िए पहले, स्टेटमेंट क्या बोल रहा है। कह रहा कि सभी मूवी ड्रामा है, सभी नाटक ड्रामा है, सभी ड्रामा फिल्म है, कुछ इस प्रकार से आपकी चीजें दी हुई हैं, इसको ध्यान से पढ़ना है आप लोगों को और फिर आंसर करना है। कह रहा है कि सभी मूवी ड्रामा है, तो जितनी भी मूवी है जितनी भी मूवी है वो सारी की सारी किसमें जाएंगी, ड्रामा में जाएंगी। इसके बाद बोल रहा है कि सभी नाटक ड्रामा है। अब सभी नाटक भी ड्रामा है भाई, और सभी ड्रामा फिल्म है, और सभी ड्रामा क्या है, फिल्म है। तो जितना भी ड्रामा है वो सारा का सारा किसमें जाएगा, फिल्म में जाएगा। अब यहां पर बोला है कि सभी नाटक ड्रामा है, तो मूवी और सारी की सारी मूवी भी ड्रामा है, तो इसको छोटा छोटा बना लेते हैं भाई। पहले मूवी है यहां पर, तो सभी मूवी क्या है, ड्रामा है, और सभी नाटक भी क्या है, ड्रामा है, सभी नाटक भी क्या है, ड्रामा है। कुछ ऐसा आपका डायग्राम यहां पर देखने को मिलेगा। तो सभी मूवी ड्रामा है और सभी नाटक ड्रामा है, और इसके बाद उसने बोला कि सभी ड्रामा फिल्म है, तो जितना भी ड्रामा है वो सारा का सारा किसका पार्ट होगा, फिल्म का पार्ट होगा। करा कि सभी मूवी फिल्म है, तो जितनी भी मूवी है वो सारा का सारा फिल्म में जाएगा, बात सही है। और कुछ नाटक फिल्म नहीं है, तो कुछ नाटक फिल्म नहीं, अगर कथन पॉजिटिव में हो तो निष्कर्ष निगेटिव में क्या होता है, गलत होता है, वो तभी सही होता है जब आइदर आर का केस लगता है। तो यहाँ पर पंद्रह का जो आंसर होगा वो सेकंड फर्स्ट वाले में जाएगा, यदि केवल निष्कर्ष फर्स्ट अनुसरण करता है तो पंद्रह का जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट में, और अगर आपने पंद्रह का पहला वाला किया है तो निश्चित रूप से प्रश्न आपका सही हो जाएगा। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह में। ये आ गया क्वेश्चन नंबर सोलह। सोलह को ध्यान से पढ़ लीजिए और बताइए कि सोलह का आंसर क्या आएगा। हर प्रश्न का डायग्राम बनाने का प्रयास आप लोगों को करना है, और अगर प्रयास करेंगे तो सीखने का सीखने सीखेंगे जरूर आप लोग, ये आपको विश्वास रखना चाहिए। कह रहा है कि कुछ अनाज धान्य है, कुछ धान्य चावल है और कुछ चावल गेहूं है। तीन स्टेटमेंट है आपके पास। तो चलिए पहले आप लोगों ने इसको रिलेशन को बना लिया होगा, क्या बोल रहा है प्रश्न में। तो कुछ अनाज धान्य है तो अनाज का कुछ पार्ट, अनाज का कुछ पार्ट हम धान्य को देंगे, कुछ धान्य चावल है तो धान्य का कुछ पार्ट हम चावल को देंगे। इसके बाद कुछ चावल गेहूं है तो चावल का कुछ पार्ट हम गेहूं को देंगे, चावल का कुछ पार्ट हम गेहूं को देंगे। कुछ इस प्रकार से आपको चीजें देखने को मिलेंगी, ठीक है। चलिए अब निष्कर्ष क्या बोल रहा है, कह रहा है कि कुछ अनाज गेहूं है तो अनाज और गेहूं की संभावना बनेगी और संभावना प्रश्न को गलत करती है। कुछ गेहूं धान्य है, यह भी संभावना बनेगी, ये भी बात क्या है, गलत है। तो ना ही निष्कर्ष फर्स्ट और ना ही निष्कर्ष सेकंड यहाँ पर अनुसरण करेगा। तो ऑप्शन नंबर चार में चले जाइए, यदि ना तो निष्कर्ष फर्स्ट ना तो निष्कर्ष फोर सेकंड अनुसरण करता है। तो सोलह का जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर किस में जाएगा, निश्चित रूप से चार में जाएगा, सोलह का चार। सोलह के बाद चलेंगे क्वेश्चन नंबर सत्रह में, सत्रह में, सत्रह को ध्यान से पढ़िए।
सत्रह को ध्यान से पढ़िए। कह रहा कि सभी फॉर कोड हैं, सभी कॉर्ड जाले हैं, सभी जाले पूछे हैं और सभी पूंछ पुस्तक हैं। बताओ भाई, एक दो तीन चार, चार स्टेटमेंट हैं और तीन निष्कर्ष हैं। तो स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग पहले डायग्राम को सेट कर लीजिए और जब डायग्राम आपका बन जाएगा तो फिर निश्चित रूप से प्रश्न भी आपका सही हो जाएगा। <clears throat> चलिए देखते हैं, कह रहा है कि सभी फॉर कॉर्ड हैं, तो जितना भी फॉर है सभी फॉर कॉर्ड है और कुछ कॉर्ड क्या है, जाले हैं, तो कॉर्ड का कुछ पार्ट आप जाले को दे दो। सभी कॉर्ड जाले हैं, कुछ जाले पूछे हैं, तो कुछ जाले क्या है, पूछे हैं, तो यहाँ पर जाल का कुछ पार्ट हम पूंछ को दे देंगे। और इसके बाद सभी पूंछ पुस्तक हैं, तो जितना भी पूंछ होगा वो सारी की सारी क्या हो जाएगी, पुस्तक हो जाएगी। इस प्रकार से यहाँ पर चीजें आपकी देखने को मिलेंगी। ठीक, चलिए अब निष्कर्ष की बात करें तो कह रहा है कुछ पुस्तक जाले हैं, तो कुछ पुस्तक जाले हैं तो पुस्तक का कुछ पार्ट जाले के साथ है, बिल्कुल है। कुछ पुस्तक वार्ड हैं, तो पुस्तक यहाँ है और कॉर्ड यहाँ पर है, तो पुस्तक का कॉर्ड का रिलेशन संदेहपूर्ण है। कुछ पूंछ फोन है, तो पूंछ यहाँ पर है, फोन नहीं, फोन की तो कोई बात ही नहीं कि फॉर होना चाहिए। कुछ पूंछ फॉर है, तो ये भी बात क्या हो जाएगी, गलत, फोन नहीं होगा फॉर होगा, यहाँ पर फॉर शब्द दिया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ फो पूंछे फॉर हैं, तो पूंछ का और फॉर का रिलेशन दूर दूर तक नहीं जाएगा, तो यहाँ पर पहला वाले में जाएगा, तो यहाँ पर सिर्फ पहला अनुसरण करेगा। सत्रह का पहला केवल निष्कर्ष फर्स्ट अनुसरण करता है। ठीक है, सत्रह का फर्स्ट वाले में जाएगा दोस्तों, केवल निष्कर्ष फर्स्ट अनुसरण करता है। सत्रह के बाद चलेंगे क्वेश्चन नंबर अट्ठारह में, ये आ गया अट्ठारह, अट्ठारह को ध्यान से पढ़िए और बताइए कि इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। कह रहा कि कुछ पेंसिल जार है, सभी जार बोतल है, कुछ बोतल ईंट है और सभी ईंट पत्थर है। यह है अट्ठारह, अट्ठारह को ध्यान से पढ़िए और बताइए। तो चलिए देख लेते हैं क्या बोल रहा है। अब तक आप लोगों ने डायग्राम को बढ़िया से बना लिया होगा और क्वेश्चन को कर भी लिया होगा। कह रहा है कि कुछ पेंसिल जार है, तो पेंसिल का कुछ पार्ट, पेंसिल का कुछ पार्ट आपको जार को देना है, ये हो गया। और इसके बाद सभी जार बोतल है, तो जितना भी जार है वो सारा का सारा बोतल का पार्ट हो जाएगा।
और कुछ बोतल ईंट हैं तो बोतल का कुछ पार्ट आप ईंट को देना होगा, और सभी ईंट पत्थर हैं तो ईंट का जितना भी पार्ट है वो सारा का सारा पत्थर के अंतर्गत आ जाएगा। कुछ इस प्रकार से डायग्राम आपको देखने को मिलेगा। अब निष्कर्ष में जाओ, कुछ पत्थर जार है, पत्थर यहां पर है, जार यहां पर रिलेशन नहीं बन रहा। कुछ बोतल पेंसिल है तो बोतल का पेंसिल से रिलेशन बन रहा है। कुछ ईंट जार है, ईंट यहां पर है, जार यहां पर संभावना है, तो केवल सेकंड अनुसरण करेगा, 18 का सेकंड वाला सही होगा। और अगर आपने 18 का सेकंड वाला किया है तो प्रश्न आपका सही होगा। डायग्राम कुछ इस प्रकार का बनेगा, आप लोग डायग्राम देख लीजिए क्योंकि डायग्राम का रोल बहुत ज्यादा होता है सिलॉक्स में। अगर डायग्राम आप लोगों ने सही बनाया होगा तो निश्चित रूप से प्रश्न आपका सही हो जाएगा। आइए क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ चलते हैं और 19 को देखते हैं कि यहां पर क्या बोलता है। 19 को ध्यान से पढ़ लीजिए और बताइए कि 19 का सही जवाब क्या होगा। कह रहा है कि सभी कैलेंडर दुकानें हैं, सभी दुकानें बाजार हैं, सभी बाजार नदियां हैं और सभी नदियां मंदिर हैं। तो पहला काम है डायग्राम को अच्छे से बना लो आप लोग। 19 नंबर, चलिए आइए, कह रहा है कि सभी कैलेंडर दुकान हैं, तो जितना भी कैलेंडर है वो सारी की सारी दुकान के अंतर्गत आएंगी, और सभी दुकानें बाजार हैं, तो जितनी भी दुकानें हैं वो सारी की सारी बाजार का पार्ट हो जाएंगी, और सभी बाजार नदियां हैं, तो जितनी भी बाजारें हैं वो सारी की सारी नदियां हो जाएंगी। फिर क्या बोला है, सभी नदियां मंदिर हैं, तो जितनी भी नदियां हैं वो सारा का सारा मंदिर का हो, पार्ट हो जाएंगी। ये डायग्राम कुछ आपका इस प्रकार से बनेगा। अब कह रहा कि कुछ बाजार कैलेंडर हैं, तो कुछ बाजार कैलेंडर हैं, बात सही है। कुछ नदियां दुकान है, तो कुछ नदियां दुकान है, ये भी बात सही है। कुछ मंदिर बाजार है, ये भी बात सही है। तो तीनों अनुसरण करेगा यहाँ पर, केवल फर्स्ट सेकंड और थर्ड अनुसरण करता है, बिल्कुल ये वाला जाएगा। 19 का जो आंसर जाएगा वो ऑप्शन नंबर 4 में जाएगा। 19 का आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर 4 में। 19 के बाद चलते हैं 20 में। 20 को ध्यान से देख लीजिए। कह रहा कि कुछ कमरे कुर्सियां हैं, सभी कमरे टेबल हैं, और सभी टेबल पंखे हैं। कमरा शब्द यहाँ पर दो बार आया है, कह रहा है कि सभी कमरे टेबल हैं और कुछ कमरे कुर्सियाँ हैं। तो एक काम करते हैं, पहले इसको बनाते हैं कि कुछ कमरे क्या हैं, कुर्सियाँ हैं। तो कमरे का कुछ पार्ट हम कुर्सी को पहले दे दें, कमरे का कुछ पार्ट पहले हम कुर्सी को दे दें। फिर कह रहा है कि सभी कमरे टेबल हैं, तो जितना भी कमरा है ये वाला, ये सारा का सारा टेबल का पार्ट हो जाएगा। फिर बोल रहा है कि सभी टेबल पंखा है, तो जितना भी टेबल है वो सारा का सारा पंखे का पार्ट हो जाएगा। ठीक है, ये आपका जाएगा। निष्कर्ष कह रहा है कि कुछ पंखे कुर्सियाँ हैं, तो पंखा का कुछ पार्ट कुर्सी के साथ जाएगा, कुछ टेबल कुर्सी है, टेबल का कुछ पार्ट कुर्सी के साथ जाएगा, फर्स्ट और सेकंड दोनों जाएगा। तो यहाँ पर कह रहा है कि दोनों फर्स्ट और सेकंड अनुसरण करता है, तो 20 का जो आंसर जाएगा वो ऑप्शन नंबर 4 में जाएगा। ठीक है, आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि यूपीएसआई ऑनलाइन कोर्स का जो नया बैच है वो प्रारंभ हो चुका है। ये अप टू 50% ऑफ, मतलब जो ऑफर है वो 50% का डिस्काउंट है। और अगर वाकई में आप यूपीएसआई की तैयारी करना चाहते हैं तो बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है आपके पास। आप चाहेंगे तो यूपीएसआई के बैच के साथ जुड़ सकते हैं और जो है अपना क्लास को बढ़िया से स्टार्ट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 में आइए। 21 में कथन कह रहा कि कुछ बर्तन मैट हैं, सभी मैट बिल्ली हैं, कोई बिल्ली चूहा नहीं है। ये आपके पास स्टेटमेंट है और ये आपके पास दो निष्कर्ष हैं। तो बनाइए इसका सही जवाब क्या होगा। प्रश्न कह रहा है कि कुछ बर्तन क्या है, मैट हैं, तो बर्तन का कुछ पार्ट हम मैट को देंगे और सभी मैट बिल्ली हैं, तो जितनी भी मैट हैं वो सारी की सारी बिल्ली हो जाएँगी और कोई बिल्ली चूहा नहीं है, तो चूहे को और बिल्ली को हम क्या करेंगे, दूर रखेंगे। ये डायग्राम बनेगा। करा कि कोई चूहा बर्तन नहीं है, चूहा चाहे तो बर्तन से दोस्ती रख सकता है, और कुछ चूहे मैट नहीं है, तो कुछ चूहे मैट नहीं है, तो कुछ चूहा मैट क्या, कोई चूहा मैट नहीं है, ये आपको ध्यान देना है। तो कोई भी चूहा मैट नहीं होगा। तो यहाँ पर कुछ की बात क्या है, तो यहाँ पर जाएगा कोई चूहा बर्तन नहीं है और कुछ चूहे मैट नहीं है, तो कुछ होंगे। मैट की जगह बर्तन होगा, तो देखो ये बात तो गलत है, फर्स्ट और सेकंड दोनों सही नहीं है। और इसमें कह रहा है, मुझे तो लगता है इसमें कोई सही नहीं है भाई, कोई चूहा बर्तन नहीं है, तो चूहा चाहे तो संभावना बनती है, तो डायरेक्ट हम इनकार नहीं कर सकते जब तक किसी चीज़ की पॉसिबिलिटी बने।
और कुछ चूहे मैट नहीं है, कुछ चूहे मैट नहीं है। जब कोई चूहा मैट नहीं होगा तो कुछ भी मैट नहीं होगा, तो सेकंड वाला जाएगा। इसमें सेकंड वाले में आपको चलना पड़ेगा, अगर कुछ नहीं है तो कोई भी नहीं होगा। तो 21 का जो आंसर होगा सेकंड वाले में, केवल निष्कर्ष सेकंड अनुसरण करता है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर 22 में। 22 को ध्यान से पढ़ लीजिए और बताइए कि 22 का सही आंसर क्या आएगा। कह रहा है कि सभी फूल नट हैं, तो जितना भी फूल है वो सारा का सारा नट का पार्ट होगा, और कुछ नट दीवारें हैं तो नट का कुछ पार्ट आपको दीवार को देना पड़ेगा, और सभी कुर्सियाँ दीवारें हैं तो जितनी भी कुर्सी हैं वो सारी की सारी दीवार में जाएँगी। ये छोटा सा मैंने यहाँ पर बना दिया है। अब कह रहा है कि सभी पंखे कुर्सी हैं, तो पंखे की कहीं कोई बात ही नहीं हुई भाई। कुछ टेबल कुर्सी है, टेबल की कोई बात ही नहीं हुई, क्या बात है, उल्टा सीधा प्रश्न आ गया। हटाइए इसको, इसमें निष्कर्ष मैच नहीं कर रहा। क्वेश्चन नंबर 23 को बनाइए। करा कि सभी मोबाइल बॉक्स हैं, तो जितना भी मोबाइल है वो सारा का सारा बॉक्स का पार्ट होगा, इसको आप बना लीजिए। फिर कह रहा कुछ बॉक्स बल्ब है, तो बॉक्स का कुछ पार्ट आप बल्ब को दे दीजिए, और कोई बल्ब स्विच नहीं है तो बल्ब को और स्विच को आपको दूर रखना है, कुछ इस प्रकार से। अब रिलेशन आपका ये बनेगा। कुछ बल्ब बॉक्स हैं तो कुछ बल्ब बॉक्स हैं, बात बिल्कुल सही है। कुछ बॉक्स स्विच नहीं है, कुछ बॉक्स स्विच नहीं है, तो ये बात क्या है, गलत है। इसमें जाएगा केवल नंबर फर्स्ट। 23 का आंसर जाएगा फर्स्ट वाले में जाएगा, ठीक है। 23 का किसमें जाएगा, फर्स्ट वाले में जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, आज की क्लास को आज हम लोगों ने जो है आज की क्लास को यहीं समाप्त करेंगे। और आज देखो अभी पहली क्लास है, तो एक क्लास हमने जो है सिलॉक्स की प्रैक्टिस कर ली है, और अगली क्लास अभी इसकी एक दो क्लासें मैं आपके सामने लेकर और आऊँगा। अभी क्वेश्चन के लेवल को थोड़ा सा और बढ़ा दिया जाएगा, क्योंकि आ, ये देखो वास्तविक रूप में पुलिस का तो लेवल यही है जो मैंने आपको पहली क्लास दिया, और इसी प्रकार से आगे भी हम लोग क्या करेंगे, कंटिन्यू करते रहेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों आप सभी से नेक्स्ट क्लास में। सभी को एक बार फिर से नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक यू सभी को।